ये रोटी भी सस्ती नहीं है यारो, ये रोटी भी सस्ती नहीं है यारो, कोई इसे कमाने के लिए दौड़ता है तो कोई इसे पचाने के लिए दौड़ता है। आपका हमारे YouTube चैनल में तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सारणिक 4.1 का क्वेश्चन नंबर छः समझेंगे। इसके पहले वीडियो में आपको पाँच नंबर चार नंबर बताया गया क्वेश्चन। दोस्तों, प्रश्न संख्या छः है, यदि a बराबर one one minus two two one minus three five four minus nine हो तो मॉडुलस ऑफ ए मतलब कि सारणिक ए का मान ज्ञात करें। ये मेरा क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको समझना जरूरी है कि जब बाएं से हम दाएं जाते हैं तो इसे क्या बोलते हैं, पंक्ति बोलते हैं। तो ये आर वन हो गया, हम ये क्या हो गया, आर वन हो गया। इसको हम are to बोलेंगे, इसको हम आर थ्री बोलेंगे। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, लिखेंगे प्रथम पंक्ति के अवयव के संगत विस्तार करने पर, मतलब कि जो हम सवाल हल करेंगे इस पंक्ति, प्रथम पंक्ति इसको बोलते हैं, हम इसी के सहारे इस सवाल को हल करेंगे। इसका मतलब यही हुआ कि प्रथम पंक्ति जो दिया हुआ है इसी के सहारे आप बनाएंगे इसको। मतलब कि दोस्तों ये भी हो सकता है कि आप सेकंड वाला भी रख के बना सकते हैं। ये जो थर्ड दिया है, तीसरा पंक्ति दिया है, इसे भी रख के आप बना सकते हैं। ये आपके समझने के ऊपर है। हम पहले को लेकर चल रहे हैं, आपको इच्छा करे तो दूसरे को लेकर चलेंगे, आपकी मर्जी के ऊपर है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कि मॉडुलस ऑफ ए बराबर, सबसे पहले प्रथम पंक्ति में क्या है, एक है, तो हम एक लिखेंगे। अब फिर यहाँ सारणी का चिन्ह देंगे। आपको हम कल ही बताए हैं कि आपको ढकना है, क्या ढकना है कि इसके पंक्ति और स्तंभ को। तो एक यहाँ पर है तो ऐसे इसका स्तंभ आ रहा है और इस तरह इसका पंक्ति आ रहा है। तो हमें क्या दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखिए, one minus three four minus nine दिखाई दे रहा है। वही चीज़ हम इसमें लिख देंगे one minus three four minus nine. भली भांति आपको याद होगा कि सेकंड स्टेप में यहाँ पर माइनस होता है तो माइनस लिख देंगे। एक के बाद क्या लिखा है यहाँ पर, एक लिखा है, तो फिर क्या लिखेंगे हम, एक लिखेंगे। फिर वही प्रक्रिया इसके नीचे वाले स्तंभ और पंक्ति को ऐसे हम ढक रहे हैं, तो ध्यान से देखिए क्या दिखाई दे रहा है आपको, दिखाई दे रहा होगा two minus three five nine. इसी को हम इस सारणी के अंदर लिखेंगे कि two माइनस थ्री फाइव और माइनस नाइन। ये कहाँ से आया है? ये बीच वाला हम ढके हैं तो यहाँ से आया है। इस सारणी को ऐसे कर देंगे हम। अगला स्टेप में क्या होता है? फिर प्लस होता है, तो यहाँ पर प्लस लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर क्या दिया हुआ है? माइनस टू दिया हुआ है। सारणी का चिन्ह देंगे यहाँ पर। अब ऐसे इसको ढक देंगे इसका स्तंभ और पंक्ति, तो क्या दिखाई दे रहा है? टू वन फाइव फोर। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? टू वन फाइव फोर। दोस्तों सबसे ज़रूरी बात यहीं पर समझने लायक है, अगर यहाँ पर आप समझ गए तो आप अच्छी तरह से बना लेंगे। अब क्या कर रहे हैं देखिए, यहाँ पर ये एक हो गया। अब आप भली भांति जानते हैं यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अर्थात तिरछा तिरछी गुणा होता है। पहले एक में माइनस नाइन में, तो कितना करेंगे? एक गुने माइनस नाइन कर देंगे, बीच में क्या होता है? माइनस होता है। और फिर फोर में माइनस थ्री में, तो फोर गुने माइनस थ्री कर देंगे। यहाँ पर क्या दिया हुआ है? यहाँ पर दिया हुआ, इसको बड़ा क्वेश्चन कर देते हैं। यहाँ पर क्या दिया हुआ है? माइनस वन दिया हुआ है, माइनस वन कर देते हैं यहाँ पर। अब इसको करेंगे तो टू गुने माइनस नाइन, अब बीच में माइनस का चिन्ह खबे करेगा, अब फिर फाइव गुने माइनस थ्री, इसको भी कोष्ठ के अंदर कर देते हैं। ये प्लस माइनस कितना हो जाएगा? माइनस हो जाएगा, माइनस टू कर देंगे। फिर तिरछा तिरछी गुणा कीजिए, दो गुने चार, बीच में क्या होगा? माइनस। क्या लिखा हुआ है? फाइव गुने वन। अब गुणा करते हैं यहाँ पर, देखिए ये एक हो गया, एक गुने माइनस नाइन कितना हो जाएगा? माइनस नाइन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों माइनस दिया हुआ है तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा? ये चढ़ती है बारह प्लस में हो जाएगा। ये माइनस वन दिया हुआ है, नौ दूनी का अठारह माइनस में दिया हुआ है, पचती है पंद्रह, लेकिन यहाँ पर माइनस दिया है तो माइनस माइनस कितना हो गया? प्लस हो गया। इसका क्या लिखा हुआ है? माइनस टू लिखा हुआ है। चार दूनी का आठ, अब पाँच में एक में कितना हो गया? पाँच हो गया। अब देखिए एक बारह में से नौ जाएगा तो कितना बचेगा दोस्तों? तीन बचेगा। क्यों तीन बचेगा? क्योंकि ये बड़ी संख्या बारह है, इसमें से माइनस नाइन हो रहा है। यहाँ पर माइनस वन लिखा हुआ है तो माइनस वन और गुने, ये कोष हटेगा तो क्या आएगा? गुना आएगा। पंद्रह में से अठारह जाएगा, क्योंकि पंद्रह छोटा संख्या है और अठारह क्या है? बड़ी संख्या है, तो पंद्रह से जब अठारह जाएगा तो कितना बचेगा? माइनस थ्री बचेगा। फिर क्या लिखा हुआ है? माइनस टू लिखा हुआ है। आठ में से पाँच जाएगा तो कितना बचेगा? तीन बचेगा। तो तीन गुने एक कितना होता है? तीन होता है। और माइनस माइनस कितना हो गया? प्लस तीन हो गया। और तीन दूनी कितना हो गया? छः हो गया। जोड़ते हैं, तीन तीन कितना हो गया? छः हो गया। छः माइनस छः बराबर जीरो। ये आपका आंसर प्राप्त हो चुका है। दोस्तों इस वीडियो में जो आप देखे हैं इसे कॉपी पर आप दोबारा बनाइए। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि ये आपको समझ में अवश्य आएगा।
अगर आपको लगे कि इस वीडियो से हम कुछ सीखे हैं तो कृपया हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर लगे कि नहीं सीखे हैं तो डिसलाइक कर दीजिएगा। Thank you, जय हिंद।